Hello Everyone, Aaj Ke इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Panex Cr tablet के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मानसिक विकारों से जुड़ी समस्याओं में दिया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Panex Cr tablet के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या डोज है, क्या नुकसान है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Panex Cr tablet, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। माइक्रो लैब्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। दस टैबलेट की पैकिंग होती है। यह आपको बारह पॉइंट पाँच एम जी और पच्चीस एम जी में अवेलेबल हो जाता है। डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से इसका एम जी कन्फर्म होता है। उसी हिसाब से इसका एम जी के हिसाब से इसका प्राइस भी डिपेंड करता है और प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। अब बात करते हैं Panex Cr tablet में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको एक ही कॉम्बिनेशन मिलता है जो कि परोक्सिटिन टैबलेट है। परोक्सिटिन जो कि एक तरीके का एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन है। परोक्सिटिन जो कि एक तरीके का selective serotonin reuptake inhibitor anti depressant medicine है, जो कि ब्रेन में सेरोटोनिन लेवल को इम्प्रूव कर करके यह काम करता है। परोक्सिटिन मेडिसिन का कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, तो इसे मेजर डिप्रेशन डिसऑर्डर में इस्तेमाल किया जाता है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर में इस्तेमाल करते हैं, इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर में इस्तेमाल किया जाता है, सोशल एंजाइटी की समस्या होती है तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, पोस्ट ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर में इस्तेमाल किया जाता है, इसके अलावा जनरल एंजाइटी डिसऑर्डर में इसे इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं कौन-कौन से पर्पज़ों में, जैसे कि है बेचैनी जैसा महसूस होना, बहुत ज़्यादा नकारात्मक विचार आना, चिंता बहुत ज़्यादा होना, अचानक हाथ पैरों में कपकपाने लगना, पसीना आना, जैसे कि जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर होता है, तो उन सभी पर्पज़ों में इस तरीके की समस्या देखने को मिलती है। ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जिसमें चिंता बहुत ज़्यादा करने की बीमारी होती है, बिहेव पे कंट्रोल नहीं हो पाता है, बहुत ज़्यादा सोचने की समस्या होती है, अनचाहे ख्याल आते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर होती हैं, जो कि भीड़ भाड़ के इलाका में जाने में डर लगना या भीड़ भाड़ वाले इलाका में किसी प्रकार का कोई डर लगता है तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा पैनिक अटैक होता है, जिसमें अचानक से डर की भावना होने लगती है, भय लगता है और नकारात्मक विचार आने लगते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। इनके यह यूज होते हैं। बात करें इसका क्या डोज है, तो इसका डोज का कन्फर्मेशन कन्फर्मेशन स्ट्रिक्टली डॉक्टर के रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें। इसका डोज का कंफर्म इस आधार पर तय होता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, किस पर्पज़ में ले रहे हैं, प्रॉब्लम की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। इस दवा को किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। इसका शुरुआती डोज बारह पॉइंट पाँच एम जी होता है। डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से इसे दिन में एक से दो बार इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, जो कि डॉक्टर कंफर्म करते हैं क्या डोज होता है।
इस दवा का अचानक से लेना ना छोड़ें। इसके साथ ही साथ जितने समय तक आपको बताया गया उतने समय तक इस्तेमाल करें। इसके अलावा ओवरडोज भी आप इसे इस्तेमाल ना करें। इन सभी बातों का ज़रूर ध्यान रखें। क्या नुकसान हो सकता है? अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा मुंह का सूखना, बहुत ज़्यादा पसीना आना, नींद आना, बहुत ज़्यादा लाल चकत्ता होना, चक्कर आना, इस तरह की आपको समस्या देखने को मिलती है तो आपको ये सूट नहीं करना और अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। किसे नहीं लेना है? Pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में लीवर, किडनी या बीपी पेशेंट हैं तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के सलाह के बाद इस्तेमाल करें। वैसे आप बिल्कुल भी आप इसे किसी के बताए जाने पे आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Panex Cr tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ये वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.